अब प्रतिक्षा तो बस प्रभू के इस पावन चरित्र को संसार में प्रसारित और प्रशारित करने वाले की है शिशुओं का तन लग रहा है जैसे सारा वातावरन ही खिलुखा हो ये शिशुओं के रुदन के धनी कितनी मनमोहत और लुभावने लग रही है रिशिवर दो सुन्दर बालक जन्मे है और दोनों ही स्वस्त है अब तो आनंद चा जाएगा यहाँ शिशुओं की किलकारिया गुंजेंगी यहाँ शिशुओं का जन्म हो चुका है अब तो उनके भक्षण में और भी आनंद आएगा लिट्य कर रहा है वानर इतने समय से यह ढीट वानर यहीं खड़ा है तुम जैसे ही हड़ोगे वानर यह शिशुओं की किलकारिया विट्यों के खंदन में परिवर्तित होते दे नहीं लगेगी मता आ रही है मैं कैसे दर्शन करूं शिशुओं का एक जलक ही मिल जाए कैसे होंगे नन्हे से सुन्दर से कोमल शिशुओं प्रभू के जैसी छवी होगी उनकी या फिर माता के जैसा मुखडा इनका मुखडा देखने के लिए कोई तो युक्ति लगानी होगी यहां से भी नहीं देख पा रहा हूँ कैसे देखूं क्या करूं मैं पित्रिवर यह आपके नाती अब नाना बन गए हैं सर्वपथम इन्हें प्रभू के श्री विग्रह के दर्शन कराओ आशिश दिलाओ इन्हें उनके यह क्या था जैसे दो नन्ने शिशुओं का सपर्श किन्तु यहां तो कोई नहीं है अब इन पर किसी की कुद्रिष्टी का प्रभाव नहीं पड़ेगा पित्रिवर आपने कोई श्रुव नाम सोचा है अपने नातियों के लिए इनके नाम प्रभू के संतानों का नामकरण? मैं क्यों नहीं हूँ वहाँ? यह कैसे विवश्टा है? नहीं नहीं अब नहीं रह सकता मैं यहाँ हनुमान आपको वचन देता है कि यह हनुमान आपकी संतानों के समक्ष या आश्रम में या आपके कक्ष की डियोड़ी के भीतर कभी अपने सत्य स्वरूप में नहीं आएगा मैंने माता सीता को वचन दिया है कि मैं आश्रम के भीतर प्रवेश नहीं करूँगा अच्छा तो वानर के लिए आश्रम में प्रवेश परजित है यदि मैं आश्रम में प्रवेश्ट हो गया तब ये वानर मेरा कुछ भी अहित नहीं कर सकता पूज क्या रहे है पित्रिवा नाना है आप इनके धर्म निभाई है नाना का कोई शुव नाम रखकर आश्रवाद देजिया इन्हों ने तो स्वयम ही अपने नाम चुन लिये पुत्री कुशा बहुत ही पवित्र होता है इन दोनों ने स्वयम ही कुशा को पकड़ कर संकेत दिया है इन चिरंजीव ने उशा का उपरी भाग पकड़ा था अथा इनका शुबनाम होगा कुश और इन भाग्यवान ने निम्न भाग पकड़ा है अथा इनका शुबनाम होगा लफ इन जुडवा भाईयों को लफ कुश के दाम से जानेगा यह सारा संसा है लवकुष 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 बहुत है सुन्दर और प्रिय नाम है लवकुष प्रभू को ग्याद होगा तो वो बहुत प्रसन्न हो जाएंगे मैंने नाम तो सुन लिया किन्तु दर्शन अभी तक नहीं हो पाए हैं कैसे होंगे लवकुष मन करता है दोनों को अपने हृदय से लगा लूँ जहां मेरे प्रभू श्री राम बसे है आत्मा कितनी भी तडपे किन्तु मैं माता का वचन नहीं तोड़ूँगा कदा भी नहीं मेरी ये दशा हो रही है यदि प्रभू को ग्यात हुआ तो उनकी व्यथा उनकी विवश्टा की तो कोई सीमा ही नहीं होगी आज बेरा हृदय इतना व्याकुल क्यों हो रहा है इतने मास बीद गये किन्तु आज एक एक मुझे शिशों का आभास क्यों हो रहा है अब अश्य ही मेरी सीते मुझे बहुत आधिक स्मरड कर रही है मेरी सीते की मुझे एक छलक मिल जाए बस एक छलक ही मिल जाए लवकुष्की तो हनुमान का हिर्द है शांत हो जाए माता अब आप ही मुझे लवकुष्के दर्शन कराईए लवकुष्क सुन्दर तेजस्वी मन मोहक मेरी माता के पुत्र पुना है यह वानर आगया मध्य में कितने भी बाधाउत पन कर ले यह वानर कितने भी दिन भी जाए किन तो मुझे आश्रम में प्रवेश करने से तुम रोक नहीं पाओगे बस एक उसर और बली चड़ जाएगी दोनों शिशुओं की इस शिशुभक्ची के हाथ हों अपने लाड लोग को अंजन लगाओंगी चंदन लगाओंगी चपकी कूदिश चिछे बचाओंगी चिछल बले हो जाओ मेरे लाड लो अब ही तो माता उत्साहित थी फिर माता अकसमा थी दुखी क्यों हो गई प्रभू के श्री विग्रह को देखकर अश्रु निकल पड़े हैं माता की ऐसा क्यों? आज तो चैत्र नौमी? अरे हाँ चैत्र मास की नौमी को तो प्रभू श्री राम का जन्म दिवस हैं कदाचित राम नौमी को स्मरण करके ही माता दुखी हो रही हैं मेरे प्रभू का जन्म दिवस अयोध्या में उत्साव प्रभू के जन्म उत्साव में हनुमान न जा पाए? ये तो अनुचित है मुझे तो जाना ही होगा किन्तु कुछ तो लेकर जाना चाहिए मुझे प्रभू के लिए जै श्री राम प्रणाम रिशिवर रिशिवर आज राम नौमी है प्रभू का जन्म दिवस आज मैं आपसे कुछ निवेधन करना चाहता हूँ रिशिवर यदि माता के हाथों से बनी हुई खेर मिल जाए तो मैं उसी से प्रभू के जन्म दिवस पर उनका मुह मीठा करा दूँ तो समय आ गया है मुझे सतर्कता के साथ आश्रम के निकठी रहना होगा जैसे ही वानर जाएगा और मैं आश्रम में प्रविष्ट हो जाऊंगा अश्रम मेरा बहुत मन कर रहा है खीर खाने का किन्तु तुम्हारे हाथ की बनीवर बनाओगी ना अपने हाथों से खीर आवश्य पित्रिवर मैं अभी बना कर लाती हूँ यहां एकाकी है यह आजवश्य हें दोनों कोमल शिश्वों को अपना हार बनाऊंगा प्रभू आज अवश्य ही आपके दर्शन करूंगा आपके जन्म दिवस पर आपके पास विशेश उपहार लेकर आएगा आपका यह हनुमान खर राइब साह करूंगा टो अवश्य हूँ विभिन राजियों से कई राजा महराजा आये हैं यहां सभी मेरे प्रभू को कुछ न कुछ भेट दे रहे हैं कहां है वो असीम सुख जो प्रभू दर्शन से मुझे सदैव प्राप्त होता था कदाचित प्रभू के असेम दुख के कारण उनका ये तुछ भग्त भी दुखी है महराज श्री राम ये भेट आपके लिए आपके जन्दिवस के शुपकामनाओं के साथ संपूर्ण अयोध्या उत्सा में डूबा हुआ राम नौमी का उत्सा मना रहा है किन्तु स्वयम प्रभू श्री ही प्रतीत हो रहे है प्रभू दुखी है समस्त भ्राता भी दुखी है प्रतीत होता है माता के जाते ही जैसे समस्त सुख चले गए हो भवन से अब ये दुख और नहीं देख सकता मैं प्रभू को सब कुछ बता दूँगा मैं कि माता वालमी के रिशी जी के आश्रम में है एवं उन्हें दो जुड़व पुत्र रतनों की प्राप्ती हुई है प्रभू को कुछ तो प्रसनता मिले प्रत्र की मंसा सबसे बड़ी होती है यदि हनुमान ने श्री राम को लवकुष के बारे में बता दिया तो श्री राम सोयम को रोग नहीं पाएंगे वजन भंग के दोशी हो जाएंगे उनका सारा स्याग प्यर्थ हो जाएगा अब आज मुझे कोई नहीं रोग पाएगा अब रुकूंगा नहीं उपहार के रूप में उन्हें ऐसा समाचार दूँगा जो मेरे प्रभू को प्रसन्न कर देगा अब प्रसन्न कर दो बाएगा इतने दिनों बाद भाईया के मुखपर आई समंद मुसकान का कारण ये धनुश है या कुछ और मेरा हनुमान आ रहा है इतने समय पस्चात प्रभू के दर्शन पाकर आज मैं त्रिप्त हो रहा हूँ हनुमान तुम क्या उपार लायो मेरे लिए आपके लिए प्रसन्नता का भंडार लाया हूँ प्रभू माता सीथा और आपके पुत्रों का समाचार आपको आनंद से भर देगा प्रभू प्रभू जिससे सुनने के लिए आप व्याकुल होंगे वो समवाध उपहार के रूप में लाया हूँ किन्तों कैसे बताऊं आपको मैं कहां से प्रारंब करूं आपसे आपसे विलग होकर माता अच्छा पुत्र अनुमान यह क्या कर रहे हो तुम पुत्र क्या तुम रखुनंदन राजा राम को पुना तुविधा में डालना चाहते मेरे साथ उनके दो पुत्र आश्रम में पल रहे हैं यह जानकर राजा राम स्वयम को रोक नहीं पाएंगे वो दुर्बल पढ़ जाएंगे खदाचिते हमें लोटा ले जाने के लिए वो दोड़े चले आएंगे ऐसा हुआ तो मरियादा पुरुशुत्तम राजा राम की मरियादा खंडित हो जाएगी रजा के मन में उनकी जो आस्था है वो खंडित हो जाएगी ऐसा हुआ तो राजा राम राजधर्म की परिक्षा में असफल हो जाएगे पुत्र हनुमान, क्या तुम उन्हें विपल करना चाहते हो? सोच का रहे हो, हनुमान. बताओ क्या लाए हो? अरे, तुम तु अभी भी नहीं बता रहे हो? क्या लाए हो मेरे लिए? हनुमान, संकोष मत करो. क्या चिपारे खाय अपने हाथों में? बताओ मुझे. बताओ हनुमान. मेरे हाथ में तो बस खीर का एक कटोरा है प्रभू. इस भरी राज सभा में, जहां सभी आपके लिए दिव्य और भव्य उपहार लाए हैं, मैं अपने प्रभू को खीर का कटोरा कैसे दू? क्या प्रभू ना शुमान24 का कुछ कर द Color FM कौर किढ एक कर हादीो कि आपके इसे कर दो थे यारे मैं हैं आपके फंपारा को का का क prag ज年前 2 शूत हम कि आपके अपना हाथ बढ़ा भनुमान दिखाओ मुझे क्या लाए हो ये मेरा आदेश खीर ये खीर कहां से लाए हो अनुमान क्या हो तर्दो मैं प्रभू से ना सत्य बोल सकता हूँ और ना ही आ सत्य परिस्थिती ब्यक्ति को भावुख बना सकती है किन्तु भावना में बहकर हमें अपने दिये वजन को नहीं भूलना चाहिए पर अप्डेट्स सब्सक्राइब तो आर चैनल क्लिक दे शो लिंक्स और एंजोई वाचिंग दे वीडियोज क्लिक दे वीडियोज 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 क्लिक दे वीडियोज